कई जगहों पर वोटिंग में इस बार गिरावट, मतदाता के लगभग तीन बजे तक चौवालीस फीसदी वोटिंग हुई थी, लेकिन उसके बाद से अब माना जा रहा है कि आखिरी के तीन घंटों में अगर वोटिंग में रफ्तार हम देखते हैं और दस पंद्रह फीसदी का इजाफा होता है तो लगभग पिछली बार के बराबर वोटिंग का परसेंटेज आ जाएगा। लेकिन अभी चौवालीस फीसदी के करीब वोटिंग हुई है शाम तीन बजे तक।
न कोई तामझाम, न कोई बड़ी बातें। पटना में राजभवन के बूथ नंबर तीन सौ छब्बीस पर बिहार के सी एम नीतीश कुमार वोट करने आए, बगैर कोई राजनीतिक बयान दिए चले गए।
लोगों को मतदान करना चाहिए, लोगों को मतदान करना चाहिए।
नीतीश चौथी बार जनादेश पाने के लिए मैदान में है। उनके डिप्टी सी एम सुशील मोदी सुबह के शुरुआती घंटों के वोटर्स में शामिल थे। सुशील मोदी ने पटना के कुम्हार विधानसभा क्षेत्र के Saint Joseph school polling booth में मतदान किया।
कि आज ये चुनाव का दिन है, आज के दिन कोई राजनीति की बात नहीं होगी। मैं सभी मतदाताओं से यही अपील करूंगा कि कोरोना से डरे नहीं और जिस तरह प्रथम चरण के अंदर भारी मतदान हुआ है, उसे भारी मतदान दूसरे चरण में होना चाहिए, क्योंकि दूसरे चरण के अंदर जो सीटें हैं वहाँ आबादी का घनत्व बहुत ज़्यादा है पहले की तुलना में। इससे लोग घरों से निकले और वोट करें।
पहले जलपान फिर मतदान, इस नारे को बिहार के राज्यपाल फागू चौहान बिल्कुल साकार कर रहे हैं। मतदान शुरू होने के घंटे भर के भीतर ही पटना के एक बूथ पर फागू चौहान मतदान करने पहुंचे। नीतीश की सत्ता को चुनौती दे रहे तेजस्वी यादव ने अपनी मां राबड़ी देवी के साथ पटना के बूथ नंबर एक सौ साठ पर मतदान किया। एल जे पी चीफ चिराग पासवान अपने गृह जिला खगड़िया के अलौली विधानसभा क्षेत्र में सुबह सुबह मतदान करने पहुंचे। वो अपने चचेरे भाई सांसद प्रिंस राज के साथ आम वोटर्स की तरह कतार में नजर आए।
मतदाताओं का ये अधिकार है अगले आने वाले पाँच साल में अपना बेहतर भविष्य चुनने का। उनके पास ये एकमात्र मौका होता है। इसमें अगर कहीं चूक हो गई, इसमें अगर कहीं ढिलाई हो गई तो पाँच साल हम लोग के बर्बाद हो जाते हैं। तो इसीलिए मैंने सबसे अपील भी की है, आग्रह भी किया है कि अपने अधिकार का इस्तेमाल ज़रूर करें। जो आपको लगता है कि आपके भविष्य को बेहतर बना सकता है, जो बिहार को बेहतर विकास की राह पर लेकर जा सकता है, उनको ज़रूर चुनें।
केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद, राजीव प्रताप रूडी, बांकीपुर से कांग्रेस प्रत्याशी लव सिन्हा के पिता अभिनेता शत्रुघ्न सिन्हा ने भी पूरे उत्साह के साथ मताधिकार का इस्तेमाल किया।
बहुत जान है, लोग कहते हैं ना बिहार में का बात है, बिहार में बहुत जान बा। अभी अभी पता अभी पता चल जाए कितना जान बा। अब ये तीन चार दिन में दस तारीख के पता चल जाए।
पटना के पूर्व सांसद सी पी ठाकुर और राज्यसभा सांसद विवेक ठाकुर उन बड़ी हस्तियों में शामिल रहे जिन्होंने अगले पाँच साल के लिए सरकार के लिए वोट दिया। ब्यूरो रिपोर्ट, aaj tak.
नमस्कार, मैं हूं Anjana Om Kashyap. हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए aajtak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।